दोस्तों, कभी आपने सोचा है बादल सफ़ेद ही क्यों होते हैं? अगर नहीं जानते तो हम आपको बता दें, सूर्य का प्रकाश सफ़ेद होता है। जैसे ही प्रकाश बादल से होकर गुजरता है, यह पानी की बूंदों के साथ संपर्क करता है, जो आकाश में मौजूद वायुमंडल कणों से काफ़ी बड़े होते हैं। जब सूर्य का प्रकाश आकाश में एक वायुमंडल कण तक पहुँचता है तो नीला प्रकाश अन्य रंगों की तुलना में अधिक तीव्रता से बिखर जाता है, जिससे यह आभास होता है कि आकाश नीला है। लेकिन एक बादल में सूरज की रोशनी पहुँच, सूरज की रोशनी पानी की बहुत बड़ी बूंदों से बिखर जाती है। ये सभी रंगों को लगभग समान रूप से बिखेर देते हैं, जिसका अर्थ है कि सूर्य का प्रकाश सफ़ेद बना रहता है और इसीलिए बादलों को नीले आकाश की पृष्ठभूमि के खिलाफ सफ़ेद दिखाई देता है। यह फैक्ट आप जानते थे या नहीं, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना और साथ ही चैनल को सब्सक्राइब करते जाना।